बिस्मिल्य रख्मान रहीम अस्सलाम अलेकुम वेलकुम टू इजाब आर्ट एंड क्राफ यूटुब चैनल आज हम लगा रहे हैं यह वन होल बटन यह देखें मुख्लिफ डिजाइनों के हैं यह बटन फैंसी बटन भी इन्हें कहते हैं यह देखें इन सब को लगाने का तरीका एक ही है चाहिए फैंसी हो या इस तरह के साधे बटन हो एक ही मैथट से यह लगते हैं चले हम इसको लगाना स्टार्ट करते हैं अ उक हम अच Sóarp मैं हमने तबेट को डाल लिया है छे सिंगल तैसरेटी डालके हमने उस को डूब 5 कर लिया है और ये हमने नॉट लगा लिए अब हम बटन लगाते हैं यहां से हम कोई साभी बटन उठाते हैं उसको लगा लगते हैं यह देखें इस होल के अंदर यह जो होल है इसके अंदर हमने सुई को डाला इस तरह किया और ऐसे हमने फोड़ से फासले पर हमने सुई को कपड़े में से निकाल लेएं ठीक है इस तरह अब फिर हम इधर से सुई निकाल लेंगे इसमें से निकाल के अफिर इसके अंदर कपड़े के अंदर सुई को डाल देंगे यह निकाल लें सुई इस तरह फिर हमने सुई को निकाला इस कपड़े में सुई को गुजारा और इस कपड़े में सुई को दुबारा इस तरह निकाल लेंगे फिर कपड़े के नीचे से देखें इधर से हमने सुई को उपर की तरफ निकाला और इस हॉल में हमने सुई को गुजारा इस तरह और यह जो दूसी तरफ है कपड़े में हमने सुई को निकाल लें नीचे की तरफ इसी तरह हम इसको 5-6 दफ़ा लगा लेंगे ताकि यह बटन हमारा खिले नहीं कि इतनी दफ़ा हमने इसको धागे को इस फोल में से गजारना है ताकि यह हमारा बटन खिले नहीं टिक जाए एक जगा पे एक हम अच्छी तरह पका करके इसको हम लगाएंगे कि अब है कि अब है कि अब है कि अब है कि अब हमारा बटन में अपनी जगा पर टिक गया है यह हुआ है यह देखिया हमारा बटन में जऌसे है हम ने अकरीवेंट 6 से साथ दफा हमने यह इसके अंदर से लिडल को ठागा सिमीछ गुजारा है और अब हम एक और काम करेंगे इसके अंदर से एक दफा और क्प्रशनियों धागा के अंतर से अब हमने हमने निकालना अब हमने इसको इन पकड़ लेना है और इसके उपर पीन से चार दफा धागे को इस तरह बल दे लिए यह जो आपको त्रेड नजर आड़ा उसके अरौंड में ठीक हो गया उसके बार फिर हमने इसको नीचे लेके जाना है कपड़े के सुई को और इस तरह ले आएंगे हम और इस साइड पर आके हम इसको अच्छी तरह पका कर देंगे ठीक है ताके हमारा यह धागा जो आत्मिंसे ना निकले और हमारा बटन भी धिला ना हो इस तरह हम इसको पका कर लेंगे अच्छे तरीक्ये से और इसके पाद हम धागे को पट करतेंगे अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ओके अला हाफिज झास